हेलो गाइस, हम कर रहे हैं business organisation and management for BCom BBA first year students. आज का लेक्चर नंबर हमारा फोर है। इस सब्जेक्ट के अंदर अभी हमारा यूनिट नंबर फर्स्ट चल रहा है। टोटल फाइव यूनिट होती है, तो फर्स्ट यूनिट चल रही है अभी, ठीक है। तो फर्स्ट यूनिट के अंदर आज हम चैप्टर नंबर सेकंड से कंटिन्यू कर रहे हैं इसको, लेकिन यूनिट टोटल ओवरऑल फर्स्ट चल रही है। आज के लेक्चर के अंदर हम बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं जो एग्जाम पर्पस से बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये टॉपिक के ऊपर क्वेश्चन एग्जाम में आता है और इसके अलावा अगर इसको प्रैक्टिकली देखा जाए तो बहुत यूजफुल है, नॉलेजेबल टॉपिक है। तो आइए हम इसको समझते हैं। टॉपिक है process of setting up of business enterprises. Previous तीन लेक्चर मैं अपलोड कर चुका हूं, उसके अंदर बिजनेस एंटरप्राइजेज, बिजनेस के बारे में बहुत कुछ डिस्कस किया है। अब बात आती है कि भैया उस बिजनेस को सेटअप कैसे करना है, उस बिजनेस को सेटअप कैसे करना है। तो किसी भी बिजनेस को सेटअप करने का एक प्रोसेस होता है और उस प्रोसेस में कुछ स्टेप्स होते हैं। तो किसी भी बिजनेस एंटरप्राइजेस को सेटअप करने के लिए जो प्रोसेस है उस प्रोसेस को फॉलो करने के टोटल फाइव स्टेप्स हैं। अगर आप इस फाइव स्टेप्स को फॉलो करोगे तो आप बिजनेस को सेटअप कर दोगे, ठीक है। तो क्या फाइव स्टेप है? फर्स्ट स्टेप कौन सा है? सबसे फर्स्ट स्टेप है आइडेंटिफिकेशन ऑफ बिजनेस अपॉर्चुनिटी। सबसे पहले आपको मार्केट में बिजनेस अपॉर्चुनिटी को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, मतलब क्या अवसर है बिजनेस करने का, उसको पहचानना पड़ेगा। सेकंड है generation of business idea. Opportunity मिल गई आपको, कोई एक अवसर दिख गया, लेकिन अब उसमें से एक बिजनेस आइडिया को जनरेट करना, ठीक है। थर्ड नंबर आता है फेजिबल स्टडी, फिर उस बिजनेस आइडिया के बारे में पूरी डिटेल स्टडी करना और फिर एक बिजनेस प्लान को तैयार करना, preparation of business plan, that is step number four. And last step है लॉन्चिंग द एंटरप्राइजेस. फिर आप उस बिजनेस आइडिया के बेसिस पर, बिजनेस प्लान के बेसिस पर बिजनेस एंटरप्राइजेस को लॉन्च कर देते हैं। अगर आपको एग्जाम में ये फाइव पॉइंट्स की जो फाइव स्टेप्स की जो हेडिंग है, अगर आपको ये याद होती है ना, तो वो हेडिंग ही आपको काफ़ी मार्क्स दिला देगी। और उसके साथ साथ में अगर आपको स्टेप फाइव की हेडिंग भी याद है और मेरा ये लेक्चर अगर आप देख लोगे तो इस हेडिंग्स के अंदर आपको लिखना क्या है आप वो भी अच्छे से समझ जाओगे। तो चलिए कैरी करते हैं, एक एक स्टेप को समझते हैं। सबसे first step identification of business opportunity. हाँ भैया, पहले बिजनेस अपॉर्चुनिटी को तो आप मार्केट से पता करो। अब देखो, नॉर्मल पर्सन जो होता है वो कभी भी मार्केट के अंदर या कहीं पर भी बिजनेस अपॉर्चुनिटी को जो है पहचान नहीं सकता, वो कभी बिजनेस अपॉर्चुनिटी को जो है आइडेंटिफाई नहीं कर सकता, पहचान नहीं सकता, क्योंकि उसका माइंड बिजनेस माइंड होता ही नहीं है। लेकिन जो एक एंटरप्रेन्योर होता है, एक बिजनेसमैन होता है, वो हर जगह बिजनेस अपॉर्चुनिटी को खोजता रहता है। कहने का मतलब उसका माइंड बिजनेसमैन की तरह दौड़ता है, एंटरप्रेन्योर की तरफ दौड़ता है। वो हर जगह मार्केट के अंदर कहीं भी बैठा होगा बिजनेस के बारे में सोच रहा होगा, तो बिजनेस अपॉर्चुनिटी का बहुत सारी उसको दिखेगी। अब वो जो बिजनेस अपॉर्चुनिटी उसको दिख रही है, क्या प्रैक्टिकली उसके ऊपर बिजनेस किया जा सकता है, क्या उसको इंप्लीमेंट किया जा सकता है, ये सब कुछ पहचानना, उस प्रोडक्ट से रिलेटेड पहले से बिजनेस चल रहा है, नहीं चल रहा है, बिल्कुल न्यू इनोवेशन है, न्यू आइडिया है, तो ये पूरा पता करना, इसको पहचानना, यही है आइडेंटिफिकेशन ऑफ बिजनेस अपॉर्चुनिटी। और इसको कोई भी एंटरप्रेन्योर, बिजनेसमैन आसानी से पहचान लेता है। और उसके साथ साथ में यह भी पता करना होता है कि ये जो बिजनेस अपॉर्चुनिटी आपने खोजी है, इससे कोई प्रोडक्ट डिलीवर करोगे या कोई सर्विस डिलीवर करोगे, आप क्या किस तरीके का बिजनेस करोगे, कोई मैन्युफैक्चरिंग अपॉर्चुनिटी है या कोई ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी है या सर्विस के लिए कोई अपॉर्चुनिटी है। ओके, ठीक। नेक्स्ट आता है जनरेशन ऑफ बिजनेस आइडिया। ठीक है, बिजनेस अपॉर्चुनिटी आपको अधिकतर पता है कहां से मिलती है? जब भी ये, अगर आप बिजनेस में इंटरेस्टेड हो और आपने कभी कोई किसी बिजनेसमैन को सुना होगा या जो बिजनेसमैन को एंटरप्रेन्योर वगैरह जो होते हैं उनको अगर आपने कभी सुना होगा, उनके इंटरव्यूज देखे होंगे, तो अधिकतर बिजनेस अपॉर्चुनिटीज जो मिलती है ना वो प्रॉब्लम से जनरेट होती है। मतलब आपको क्या करना होता है, सोसाइटी के अंदर, समाज के अंदर, बाजार के अंदर, हर जगह आपको प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करना होता है। और अगर आपने प्रॉब्लम आइडेंटिफाई कर दी और अब लोगों को आप उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन दे देते हैं तो वहां पर एक बिजनेस अपॉर्चुनिटी जनरेट होती है। ठीक है, अब वो बिजनेस अपॉर्चुनिटी जो जनरेट होने के वहां चांसेस है, जहां प्रॉब्लम होगी वहां पर उसका सॉल्यूशन देना पड़ेगा, तो वहां बिजनेस अपॉर्चुनिटी जनरेट होने के चांसेस रहते हैं। अब आपको एक ऐसा आइडिया खोजना होगा, एक ऐसा आइडिया जनरेट करना होगा जिससे आप उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालो और लोगों को उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकाल के दो। लेकिन पहले आपको खुद को निकालना पड़ेगा। ठीक है, तो उसको ही बोलते हैं जनरेशन ऑफ बिजनेस आइडिया। लेकिन बिजनेस आइडिया को जनरेट करने से पहले आपको दो चीज़ों का बहुत अच्छे से ध्यान होना चाहिए, वरना वो आइडिया कोई काम का नहीं होगा, वरना उसके बारे में सोचने से कोई मतलब नहीं है। फर्स्ट, जो आपका उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का आइडिया है जिसको आप बिजनेस में कन्वर्ट करके एक प्रॉफिटेबल बिजनेस बना सकते हो, तो उसके लिए सबसे पहले आपको पता करना होगा कि उसके ऊपर आरओआई यानी कि रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कितना मिलेगा, यानी कि जो प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन करने के लिए जो आप बिजनेस सोच रहे हो उसका सॉल्यूशन करने में जो खर्चा लगेगा उसके ऊपर वापस कितनी कमाई होगी, इसको बोलते हैं आरओआई, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। तो उसका पता करो सबसे पहले। ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो आपने आइडिया निकाला उसमें रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट जो है वो दो चार परसेंट है, आठ परसेंट तो फिर पैसा ले जाके बैंक में जमा करो तो एफडी पे इंटरेस्ट मिल जाएगा, फिर क्या मतलब। ओके, तो वो चीज़ होती है।
अच्छा, फिर भी आप कोई बिजनेस और इसके अलावा फिर उसको इम्प्लीमेंट करना भी होना चाहिए। ऐसा आइडिया नहीं होना चाहिए कि उसको इम्प्लीमेंट ही नहीं किया जा सकता। इम्प्लीमेंट करने का मतलब होता लागू करना, इम्प्लीमेशन, है ना, लागू कर, प्रैक्टिकली वो पॉसिबल होना चाहिए, इम्पॉसिबल नहीं होना चाहिए, ऐसा आइडिया होना चाहिए। ओके, नेक्स्ट, अब एक जनरेशन ऑफ बिजनेस आइडिया के अंदर भी ये तरीके अपनाओगे तो आप बिल्कुल बिजनेस आइडिया आपके दिमाग में आएंगे, आप खुद सोच के देख सकते हो। सबसे फर्स्ट है ऑब्जर्विंग मार्केट, मार्केट को ऑब्जर्व करो, है ना। मार्केट को ऑब्जर्व करने से बहुत सारे बिजनेस आइडियाज जनरेट होते हैं, है ना। जैसे आप देखते होंगे जो आप यूज़ करते हो बिजनेसेस को, जैसे जोमेटो से कभी सामान मंगाया होगा या स्विगी से मंगाया होगा, या ऑनलाइन फ़ोन का जो रिचार्ज कराते हैं हम पेटीएम, फ़ोन पे से, यूपीआई से, है ना, ये सब के सब क्या है, ये सब के सब मार्केट को ऑब्जर्व करके जनरेट किए हुए आइडिया है और टेक्नोलॉजी का फिर उसमें इस्तेमाल किया है, चाहे ओला हो, उबर हो, है ना, ओयो होटल्स हो, ये सब के सब मार्केट को ऑब्जर्व करके डिमांड और सप्लाई के बीच में किया गया काम है, है ना, कि इस जगह डिमांड बहुत है, सप्लाई कम है, बस वहाँ सप्लाई कर दी, लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व कर दी और एक बिजनेस आइडिया जनरेट हो गया। तो मार्केट को ऑब्जर्व करो। जिस बंदे में ऑब्जर्विंग पावर बहुत ज़्यादा होती है, ऑब्जर्विंग मतलब देख सकता है, वो चीज़ों को समझ सकता है, उस बंदे के आगे जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। कुछ लोग होते हैं ना, बिना सोचे समझे, बिना देखे, बिना ऑब्जर्व किए कुछ भी करते हैं, वो एकदम गेले टाइप होते हैं। बंदा वो बहुत इंटेलिजेंट होता है, बिल्कुल शांत बैठा बैठा देखता रहता है। आया समझ में? ओके, तो ज़्यादा चटर पटर नहीं करनी चाहिए, ऑब्जर्विंग पावर जो है वो ज़्यादा होनी चाहिए, जिससे फोकस पावर बढ़ती है, और फोकस पावर बढ़ती है तो बड़ी बड़ी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकाला जा सकता है। मार्केट में आइडिया तो आपको आराम से मिल सकते हैं। नेक्स्ट आता है प्रोस्पेक्टिव कंज्यूमर। और कैसे आप आइडिया निकाल सकते हैं, एक तो ये बताया मार्केट को ऑब्जर्व करके निकाल सकते हो। Next prospective consumer, prospective consumer का मतलब ये हो गया कि जो प्रोडक्ट के बारे में आप सोच रहे हो, जिस सर्विस के बारे में आप सोच रहे हो, उनको जो यूज करने वाले कंज्यूमर है, जो प्रोस्पेक्टिव कंज्यूमर है, उनसे जाके बात करो, है ना, उनसे जाके मिलो, उनकी अंडरस्टैंडिंग को, उनकी प्रॉब्लम्स को सुनो, समझो, तो आपको वहां से एक आइडिया जनरेट हो सकता है, या जो आप आइडिया सोच रहे हो वो बेटर हो सकता है। ये पता लग सकता है कि आपने जो आइडिया सोचा है वो इंप्लीमेंट हो, हो सकता है या नहीं। स्टडी ऑफ प्रोजेक्ट प्रोफाइल, और कैसे कोई बिजनेस आइडिया हम जनरेट कर सकते हैं, तो गवर्नमेंट हो गई या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हो गए, बहुत सारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस और गवर्नमेंट जो है बहुत सारी प्रोजेक्ट फाइल्स या प्रोजेक्ट रिपोर्ट्स जो है वो इशू करती है इन बिजनेस आइडियाज़ के ऊपर, बिजनेस के ऊपर, मार्केट के ऊपर। आप उनको स्टडी करो तो वहां से भी आपको कोई एक आइडिया मिल सकता है। नेक्स्ट आता है development in other country, other nations. Development in other nations, ऐसे बिजनेसेस जो एक डेवलप्ड कंट्री के अंदर या डेवलपिंग कंट्री के अंदर डेवलप हो चुके हैं, तो उस बिजनेस आइडिया को वहां से कॉपी करके आप अपनी कंट्री में अप्लाई कर दो। और ऐसा इंडिया में तो बहुत हुआ, बहुत सारे बिजनेसेस हैं जो डेवलप कंट्री में बहुत चले और उसके बाद उनको कॉपी करके यहाँ के डेमोग्राफी के हिसाब से, यहाँ के कल्चर के हिसाब से और इंडिया की जो आ, नेचर है, कल्चर है, डेमोग्राफी, उस हिसाब से उसको थोड़ा बहुत चेंज करके इंडिया में अप्लाई किया गया और वो बिजनेस बहुत सक्सेस हुए। ऐसे बहुत सारे बिजनेस है, एक दो नहीं बहुत सारे, है ना। बहुत सारे यंगस्टर जो होते हैं ना, बाहर जाते हैं डेवलप कंट्रीज के अंदर, यूएसए के अंदर, कनाडा के अंदर वगैरह, यूरोप के अंदर, और वहाँ जाते हैं स्टडी करने के लिए। और स्टडी के साथ साथ में वो वहाँ पर कुछ उनको क्लिक हो जाता है, है ना। जो अधिकतर ये एमबीए वाले जो होते हैं ना, बाहर एमबीए करने जाते हैं, है ना, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, और वहाँ पर वो एमबीए के साथ साथ में वहाँ ऐसा होता है कि जॉब भी करते हैं लोग काफ़ी, तो वहाँ से उनको उन कल्चर को देख करके लगता है यार ये तो इंडिया में भी किया जा सकता है। फिर वो वहाँ से आते हैं इंडिया में और इंडिया में वो काम कर देते हैं और उसके बाद वो बिजनेस का एक बड़ा रूप ले लेता है। ठीक है जी, तो ये भी किया जा सकता है। नेक्स्ट है trades, trade fairs and exhibitions. जो बड़ी बड़ी जो मेट्रो सिटीज़ होती है या बड़ी सिटीज़ जो होती है, महानगर जो होते हैं, वहाँ पर बहुत सारे बिजनेस के ट्रेड और एग्जीबिशंस लगते हैं। आप वहाँ पर जाएंगे और डिस्कशन करेंगे, लोगों से मिलेंगे उनसे, तो वहाँ से भी बहुत सारे बिजनेस आइडियाज जनरेट होते हैं। जैसे दुबई के अंदर, चाइना के अंदर बड़े ट्रेड एग्जीबिशंस वगैरह लगते हैं, और पहले भी लगते थे, अभी लगते हैं। तो वहाँ से भी बहुत सारे लोगों ने वहाँ के प्रोडक्ट को बना बना के इंडिया में बेच बेच के खूब पैसा कमाया ट्रेडिंग के थ्रू ही, मैन्युफैक्चरिंग तो रहने ही दो। ठीक है, तो ये बिजनेस आइडियाज़ हैं जो आप यहाँ से खोज सकते हैं, इन तरीकों से उन बिजनेस आइडिया को ढूंढ सकते हैं, जनरेट कर सकते हैं। ठीक है, तो हमारे दो पॉइंट हो गए। फर्स्ट हो गया कि मार्केट की जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं, है ना, बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़, उनको ढूंढो, फिर उससे बिजनेस आइडिया जनरेट करो, बिजनेस आइडिया यहाँ से जनरेट हो सकता है। नेक्स्ट स्टेप आता है किसी भी बिजनेस को बढ़ाने का, एंटरप्रेन्योर्स को सेटअप करने का, feasibility feasibility study. Feasibility study का मैंने एक वर्ड में ही आंसर दिया है, डिटेल स्टडी। आपका जो बिजनेस आइडिया है ना, अब आप उसकी डिटेल स्टडी करो। ओनली आइडिया मिल गया उससे कुछ नहीं होता है, उसको आगे इंप्लीमेंट करने के लिए उसकी डिटेल स्टडी करना होता है। डिटेल स्टडी का मतलब ये हो गया भाई टेक्निकल एस्पेक्ट्स क्या होंगे, कॉमर्शियल एस्पेक्ट क्या होंगे, सोशल एस्पेक्ट क्या होंगे, इकोनॉमिक एस्पेक्ट्स क्या होंगे। आइए मैं बताता हूं आपको। तो सबसे फर्स्ट लिया मैंने टेक्निकल एस्पेक्ट, मतलब जो आपने बिजनेस आइडिया सोचा है वो किस जगह सेटअप करोगे, उसकी लोकेशन क्या होगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और किस तरीके की वहां पर मशीनरी सेटअप होगी, है ना, किस तरीके का वहां पर कस्टमर बेस है जो आपको हेल्प करेगा, किस तरीके की टेक्नोलॉजी चाहिए वहां पर, सो लोकेशन हो गया, मतलब रिसोर्सेज जो हो गए एक तरीके से, उसकी स्टडी करो कि कितने रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट है, किस किस तरीके के रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट है यहां पर इस बिजनेस के लिए, तो टेक्निकली उसको समझो पूरा। नेक्स्ट आता है कॉमर्शियल एस्पेक्ट। कॉमर्शियल एस्पेक्ट है, क्या आप जो प्रोडक्ट बना रहे हो मार्केट में उसकी डिमांड है, डिमांड है तो कितनी है, आपके कॉम्पिटिटर कितने हैं, आप फिर उस डिमांड के हिसाब से जब सप्लाई करेंगे तो लोग आपके प्रोडक्ट को या सर्विस को लेंगे, मतलब बिकेगा तभी तो बिजनेस चलेगा, तो वो कितना चांस है उसका आप डिटेल स्टडी करो। नेक्स्ट आता है फाइनेंशियल एस्पेक्ट। फाइनेंशियल एस्पेक्ट का मतलब हो गया जो आपका प्रोजेक्ट है, जो आपका बिजनेस आइडिया है, उसकी प्रोजेक्ट कॉस्ट क्या होगी, उस बिजनेस आइडिया को सेटअप करने में कितना पैसा लगेगा, किस तरीके से लैंड परचेज करेंगे या फिर लैंड को जो है आप लीज पे लेंगे, रेंट पे लेंगे बिल्डिंग को, उसके अंदर मशीनरी जो परचेज करेंगे वो कहाँ से फाइनेंस कराएंगे, पैसा कहाँ से आएगा, कितना चाहिए, आएगा कहाँ से वो तो ठीक है, कितना चाहिए पैसा, मेन तो ये है। फेजिबिलिटी रिपोर्ट के अंदर डिटेल स्टडी की जाती है कि कितनी प्रोजेक्ट कॉस्ट आएगी आपकी, वो पूरा स्टडी करो, ठीक है। नेक्स्ट आता है सोशियो एंड इकोनॉमिक एस्पेक्ट। अब इसमें तो लिख दोगे आप, टेक्निकल में लिख दोगे, कॉमर्शियल में लिख दोगे, फाइनेंशियल में लिख दोगे। एक एक वर्ड में बताऊं, टेक्निकल मतलब कहां कहां सेटअप करना है, कौन सी चीज टेक्निकली देख लो। कॉमर्शियल मतलब जो प्रोडक्ट होगा मार्केट में उसकी डिमांड है या नहीं है वो देख लो। फाइनेंशियल मतलब उसमें प्रोजेक्ट की कॉस्ट कितनी है वो देख लो। अब सोशियो और इको इकोनॉमिक एस्पेक्ट क्या है? सोशल का मतलब हो गया जो आपका प्रोडक्ट है, जो आपकी सर्विस है, जो आपका आइडिया है, उससे लोगों को, समाज को, सोसाइटी को क्या फायदा होगा। दो तरह के फायदे होते हैं। एक, उनको ऐसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिल जाता है जो उनके पास पहले से नहीं था, तो उनकी लाइफ बेटर होती है, लिविंग स्टैंडर्ड बढ़ता है उनका। सेकंड, और लोगों को क्या मिलेगा, रोजगार मिलता है, एम्प्लॉयमेंट जनरेट अगर आप कर पाते हो तो सोसाइटी को इससे बड़ा फायदा होता है, इससे आपको बिजनेस को भी होता है। नेक्स्ट आता है आपका इकोनॉमिक। इकोनॉमिक का मतलब आप इकोनॉमी में क्या कर रहे हो, जैसे एम्प्लॉयमेंट जनरेशन तो है ही, वो सोसाइटी के लिए भी है और इकोनॉमी के लिए भी बेटर है, रोजगार मिलेगा तो फिर बढ़िया ही रहेगा। और इसके अलावा अलावा आप जो प्रोजेक्ट बना रहे हो, क्या आप कोई ऐसा प्रोडक्ट बना रहे हो, ऐसा प्रोजेक्ट है आपका जिससे पहले हमारी कंट्री वो प्रोडक्ट किसी और से इंपोर्ट करती थी, अब इंपोर्ट नहीं करेंगे, कहीं ऐसा है, अगर ऐसा है तो बेटर है। तो आप एक इंपोर्ट का सब्सटीट्यूशन दे रहे हो क्या? क्या आपके बिजनेस की वजह से आप एक्सपोर्ट इतना कर रहे हो कि फॉरेन करेंसी आ रही है तो इकोनॉमी को अच्छा मिलेगा, है ना, फॉरेन करेंसी की रिक्वायरमेंट होती है हर कंट्री को, तो इकोनॉमिक एस्पेक्ट भी देख लो। तो ये सब कुछ डिटेल स्टडी कर दो, क्योंकि ये सब कुछ आपको अपनी प्रोजेक्ट रिपोर्ट के अंदर लिखना पड़ेगा, ठीक। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट स्टेप है आपका प्रिपरेशन ऑफ बिजनेस प्लान। अब आपने जो है बिजनेस अपॉर्चुनिटी देख ली, आइडिया जनरेट कर दिया और फेजिबिलिटी रिपोर्ट यानी कि डिटेल स्टडी कर दी अपने प्लान की, बिजनेस की, आइडिया की। अब आपको क्या करना है, उसका बिजनेस प्लान तैयार करना है। बिजनेस प्लान क्या है, एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट।
क्योंकि आप कहीं भी जाओगे ना फंड उठाने के लिए, फंड रेज करने के लिए, क्योंकि अगर बड़े लेवल पे करोगे तो बहुत पैसा जरूरत पड़ेगी, छोटे लेवल पे करो तो छोटा पैसा चाहिए। लेकिन अगर आपके पास पैसा नहीं है तो आप बैंक से हो सकता है लोन लो, वैसे हो सकता है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से जो है आप फंड रेज करो, या फिर हो सकता है आप अपने फ्रेंड सर्कल, फैमिलीज में से किसी से पैसा उधार लो या उनको पार्टनर बनाओ। तो उसके लिए आपको ये बिजनेस प्लान प्रॉपरली उनको समझाना पड़ेगा और बिजनेस प्लान समझाने के लिए ही हम बनाते हैं बिजनेस प्लान। सो ये it is a very very important document. अब बिजनेस प्लान में शामिल क्या होता है? पूरा फंक्शनल प्लान होता है, मतलब किस तरीके से बिजनेस स्टार्ट होगा, किस तरीके से सेट होगा, किस तरीके से आगे ये प्रॉफिटेबल होगा, इसका पूरा प्लान। यानी कि इसकी मार्केटिंग कैसे होगी, इसकी फाइनेंसिंग कैसे होगी। मार्केटिंग मतलब मार्केट में कैसे आप अपने प्रोडक्ट को स्थापित करोगे, फाइनेंस कहाँ से आएगा, प्रोडक्शन कहाँ और कैसे करोगे, किस तरीके का प्रोडक्शन होगा, किस तरीके की मशीनरी चाहिए, किस तरीके के लोग चाहिए, स्किल लेबर चाहिए, अनस्किल्ड चाहिए, कैसे चाहिए लोग आपको, किस कैटेगरी के चाहिए, आपका बिजनेस किस कैटेगरी का है, किस इंडस्ट्री का है, ये पूरा डिटेल में आपको अच्छे से उस बिजनेस प्लान के अंदर लिखना पड़ेगा। और फाइनली फिर आप आगे क्या करोगे, उस लॉन्च कर दोगे उस एंटरप्राइजेस को। और लॉन्चिंग द एंटरप्राइजेस का मतलब होता है assembles the necessary resources to the launch enterprises, यानी कि जितने भी रिसोर्सेज है उसको असेंबल करो और बिजनेस को लॉन्च कर दो। तो ये किसी भी बिजनेस को सेटअप करने के फाइव स्टेप्स हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपको बिजनेस में इंटरेस्ट है और फ्यूचर में आप बिजनेस करना चाहते हैं तो आइडेंटिफाई करना स्टार्ट कर दो बिजनेस अपॉर्चुनिटी को, मार्केट की प्रॉब्लम्स को देख करके, और उससे फिर बिजनेस आइडिया जनरेट होंगे। और बहुत सारे बिजनेस आइडिया आएंगे, लेकिन हर आइडिया जो होता है वो काम का नहीं होता है, क्योंकि आइडिया वो होना चाहिए जिसके ऊपर आपको रिटर्न भी मिले और इसके अलावा उसको इम्प्लीमेंट भी किया जा सके। ठीक है, फिर उसकी डिटेल स्टडी करो, फिर बिजनेस प्लान बनाओ और एंटरप्राइजेस को लॉन्च कर दो। तो this is the step for setting up a business enterprises और it is very very important for the examination purpose and for the knowledge. ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। आपका सपोर्ट चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। Good bye, thank you.